प्यारे बच्चों कैसे आप सब आजी तो हम क्या कर रहे थे अपना ग्रेविटेशन की एक्सराइज कर रहे थे ठीक है एच्छी वर्मागी अपनी तो पांच क्योस्टन तर कम कर चुके थे अब नेक्ट क्योस्टन आगे करते हैं ठीक है सबसे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि वीडियो आप तर पहुंशते रहे तो आईए जो अपना नेक्स्ट क्योस्टन है सिक्स्ट क्योस्टन ठीक है उसमें अपने पास क्या है find the acceleration due to gravity of the moon at a point 1000 km above the moon surface अपने को क्या बतानी है acceleration due to gravity g की value बतानी है moon के surface से 1000 km की height पे तो क्या formula लगेगा अपने पास surface से हम height पे जा रहे हैं तो अपने formula पढ़ा था variation of g with height क्या formula पढ़ा था variation of g with height तो height के साथ बच्चो जो अपना formula था g का वो क्या था g dash equal to g upon 1 plus h by r इसका home square ठीक है यह अपने अर्थ के case में पढ़ा था लेकिन मून की बात है तो मून पे भी यही formula लगेगा हमें calculate क्या करना है g dash और g यहाँ पर किसकी अर्थ की या मून की किसकी रखेंगे बच्चो मून की h क्या है height है जो कितनी given है 1000 km गीवन है r क्या है radius है किसकी मून की तो अपने पास radius यह given है मून की और mass मून का यह है तो mass जो मून का है अपने पास उसकी जरूत नहीं बड़ेगी हमें radius से अपना सिर्फ काम चल जाएगा ठीक है तो आईए मिलके करते हैं श्याबास देखो गई क्या जाएगा अपने पास g dash equal to g moon अच्छा g moon क्या होता है बच्छो g moon जो होता है वो अपने पास क्या होता है g earth by 6 ठीक है न 1.6 होता है किसका earth की gravity का earth की gravity क्या होती है बच्छो 9.8 by 6 तो यह अपने पास क्या आ जाता है g moon 1.65 meter per second squares के आसपास आ जाता है ठीक है तो आईए देखो g moon अपने पास क्या है बच्छो 1.65 upon 1 plus h h कितना है height कितनी given है earth moon के surface से 1000 km तो यहाँ पे 1000 और radius of moon r क्या पूट करेंगे अब radius of moon अगर earth के surface पे बात करते थे तो बच्छो radius of earth पूट करते थे और moon पे बात करेंगे तो radius of moon कितनी given है 1740 km तो इसको solve कर लेंगे तो अपने पास answer आ जाएगा वो क्या हैगा 0.65 meter per second square ठीक है इस equation को बस solve करमें math से इसको solve कर लेंगे ठीक है अच्छा देखो moon के surface पे g क्या था 1.65 1000 km की height पे क्या है 0.65 तो increase वह यह decrease हुआ decrease हुआ क्या हुआ हाना क्या हुआ decrease हुआ decrease हुआ decrease हुआ तो हमने तो अपना जो calculation हो सारी सही है क्योंकि हमें पता है कि surface पे जो g होती हो maximum होती है और height और depth के साथ क्या तरती है बच्छो decrease करते है ठीक है तो यह अपने पास क्योंस है 6th question note कीजिए इसको thank you क्योंस हुआ